Hello everyone, this is Neelam and welcome to your channel YouTube with Neelam. आज के video में हम डिस्कस करेंगे multiple Intelligence theory, जिसको कि दिया है हावर्ड गार्डनर ने। एजुकेशन में गार्डनर की थ्योरी बहुत ही फेमस थ्योरी है, स्पेशली ctet के पॉइंट ऑफ व्यू से, because ctet के एग्जाम में हर बार इस थ्योरी से मल्टीपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इस थ्योरी को कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे। इस थ्योरी को पहली बार हावर्ड गार्डनर ने सन 1983 में अपनी पुस्तक फ्रेम्स ऑफ माइंड में दिया था। फ्रेम्स ऑफ माइंड में दिया था। इनके अनुसार बुद्धि एक नहीं होती है बल्कि बहुत सारी होती है। बुद्धि का स्वरूप एक कारकीय न होकर बल्कि बहुकारकीय होता है। जब इन्होंने प्रारंभ में सन 1983 में यह सिद्धांत दिया था, तब इन्होंने बताया था कि बुद्धि के कुल 7 प्रकार होते हैं। इसके बाद सन 1998 में इन्होंने इसमें एक और प्रकार जोड़ दिया और बताया कि बुद्धि 8 प्रकार की होती है। फिर 2000 में इन्होंने इसमें एक और प्रकार जोड़ दिया और अब बुद्धि के 9 प्रकार हो गए। इस प्रकार इनके अनुसार वर्तमान में बुद्धि के कुल 9 प्रकार होते हैं और ये 9 प्रकार की बुद्धि परस्पर एक दूसरे से स्वतंत्र होती है और प्रत्येक के क्रियाशील होने के ढंग अलग अलग होते हैं। मीन्स कि बुद्धि तो बहुत सारी होती है, लेकिन व्यक्ति को जिस तरह का वातावरण मिलता है उसकी उसी तरह की बुद्धि तेज हो जाती है और अन्य तरह की बुद्धि का विकास धीमा पड़ जाता है या तो फिर दब जाती है। यही कारण है कि कोई व्यक्ति किसी एक क्षेत्र में प्रखर होने के बावजूद अन्य क्षेत्र में असफल हो सकता है। अब हम बुद्धि के इन 9 प्रकार को डिटेल में समझेंगे, जिसमें पहला है भाषाई बुद्धि, जिसको कि लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस भी बोलते हैं। इसके अंतर्गत ऐसे व्यक्ति आते हैं जिनमें भाषा प्रवाह होती है, जो अपनी बातों को दूसरों के समक्ष रखने में सक्षम होते हैं, जैसे कि लेखक हो गए, कवि हो गए, राजनेता हो गए, पत्रकार हो गए आदि। दूसरा है संगीतात्मक बुद्धि, म्यूजिकल इंटेलिजेंस। इसके अंतर्गत ऐसे व्यक्ति आते हैं जिनकी संगीत में रुचि होती है। हम कह सकते हैं कि जिनके लिए संगीत ही सब कुछ हो, जैसे कि गीतकार हो गए, गायक हो गए, संगीतकार हो गए आदि। अगला है तार्किक गणितीय बुद्धि, इसके अंतर्गत ऐसे व्यक्ति आते हैं जिनमें तर्क करने की योग्यता होती है, जिनमें तर्क करने की क्षमता अधिक होती है, जैसे कि वैज्ञानिक हो गए, गणितज्ञ हो गए आदि। अगला है स्थानिक बुद्धि। इसके अंतर्गत ऐसे व्यक्ति आते हैं जो किसी वस्तु, स्थिति, स्थान आदि को उसके विभिन्न आयामों के आधार पर समझ सकें, जैसे कि डिज़ाइनर हो गए, चित्रकार हो गए, शिल्पकार हो गए, मूर्तिकार हो गए आदि। फिर अगला है अंतर्वैयक्तिक बुद्धि। इसको इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस भी कहते हैं। इसके बाद है अंतः वैयक्तिक बुद्धि। इसको इंट्रा पर्सनल इंटेलिजेंस बोलते हैं। दोनों को एक साथ समझेंगे तो ज़्यादा अच्छे समझ पाएंगे। अंतर्वैयक्तिक बुद्धि के अंतर्गत ऐसे व्यक्ति आते हैं जो दूसरों की भावनाओं को समझ सकें, जो दूसरों के साथ इंटरेक्ट कर सकें, जैसे कि चिकित्सक हो गए, मनोवैज्ञानिक हो गए, परामर्शदाता हो गए आदि। और अंतःवैयक्तिक बुद्धि के अंतर्गत ऐसे व्यक्ति आते हैं जो खुद को सबसे ज़्यादा समझते हो, जो स्वयं के संवेगों को समझने में सक्षम हो, जैसे कि योगी हो गए, महात्मा हो गए, संत हो गए आदि। अगला है प्राकृतिक बुद्धि। इसके अंतर्गत ऐसे व्यक्ति आते हैं जो प्रकृति के नज़दीक रहना पसंद करते हैं, जिनको प्रकृति के समीप रहना अच्छा लगता हो, जैसे कि किसान हो गए, भूगोलवेत्ता हो गए, वनस्पति वैज्ञानिक हो गए आदि। अगला है शारीरिक गतिक बुद्धि। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि शरीर को गति देने वाली बुद्धि। इसके अंतर्गत ऐसे व्यक्ति आते हैं जो शरीर का ज़्यादा उपयोग करते हों, जैसे खिलाड़ी हो गए, अभिनेता हो गए, डांसर हो गए, सैनिक हो गए आदि। नौवां और लास्ट है अस्तित्ववादी बुद्धि।
अस्तित्ववादी बुद्धि, इसके अंतर्गत ऐसे व्यक्ति आते हैं जो प्रत्येक वस्तु के अस्तित्व को ढूंढते हैं, जैसे कि हम इस पृथ्वी पर क्यों आए हैं, भगवान है कि नहीं है आदि। इसके अंतर्गत दार्शनिक आएंगे। अब अगर हम इस सिद्धांत के शैक्षिक उपयोगिता की बात करें तो पाठ्यक्रम के निर्माण एवं निर्देशों को नियोजित करने में मदद मिलता है। इस सिद्धांत के द्वारा हम पाठ्यक्रम का निर्माण कर सकते हैं और निर्देशों को नियोजित कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा।